T20 World Cup के Super 8 के तीसरे मैच में गुरुवार को भारत ने अफगानिस्तान को 47 रनों से हरा दिया। इंडिया ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 181 रन बनाए। इंडिया की तरफ से सूर्य कुमार यादव ने सरवाधित 28 गेंदों पर 53 रन बनाए। वहीं अफगानिस्तान के फजल हक फारुखी और राशिद खान ने 3-3 विकेट लिए। 181 रनों का पीछा करने उतरी अफगानिस्तान की टीम 134 रन ही बना सकी। भारत की तरफ से अर्शदीप सिंह और जस्परीत बुमराह ने 3-3 विकेट लिए। शांदार प्रदर्शन के लिए सूर्य कुमार यादव को प्लेयर आफ दे मैच दिया गया। भारत ने इस T20 वर्ल्ड कप में अब तक बहतरीन प्रदर्शन किया है। अभी तक भारतिय टीम एक भी मैच नहीं हारी है।